आज मैं बनाने जा रहे हूं प्रसाद के लिए सूजी का हलवा जो की 10 मिनट में बनके तयार हो जाएगा तो आप भी इस अस्टमी पे ये हलवा जरूर बनाना चलिए हम देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं सूजी का हलवा बनाने के लिए मैंने सारी चीजे ले ली हैं इस दूद में मैं डालूँगी थोड़े से केसर के धागे पैन हमारा गरम हो गया है अब इसमें हमने जो घी लिया था ये मैं डाल दूँगी तो घी हमारा मेल्ट हो गया है अब सबसे पहले इसमें मैं भूण लो बहुत ज्यादा हमें नहीं इसको भूनना है और इसी के अंदर मैं अभी अपना ये रवा जो है इसको भी फून की तयार कर लेंगे गैस का फ्लेम होने लो कर दिया है अब इसका कलर चेंज होने तक हम अच्छे से भून लेंगे अब इसके अंदर मैं डाल दूंगी चीनी जब सारी चीज़े आप मिक्स कर रहे हैं तो गैस का फ्लेम लो ही रखें ऐई मैं इसमें डाल रही तोड़ा सा इलजी पाउडर अब इसके बाद मैं डाल रही है इसमें यह हमने लिया है जो केसर और दूध मिला के रखा था फिस पीन कटोरी इसमें पानीडाहे अब अच्छी से हमें इसको मिलाना है और पानी को सुखाना है और जो हमने ड्राइफूर्ड फ्राय करके रखा था ये भी मैं डाल दूँगी इस साथ में आपको चाहिए तो आप इसको काट के डाल सकते हैं तो ये देखिए बिल्कुल पर्फेक्ट हल्वा हमारा बनके तयार है गैस को हम आफ कर देते हैं अभी तो देखा आपने एह हल्वा कैसे दस मिनट में बनके तयार हो गया वीडियो पसंद आया हो तो लाइक सेर और सब्सक्राइब जरूर करना और ट्राइ जरूर करना अश्टमी के दिन तो चलिए मिलते हैं आपको एक निव रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई बाई